बासा अकबर ने एक बार बीरबल से का बीरबल तुम तो बहुत ज़्यादा बुद्धिमान हो तो तुम्हारे पिता जी तुमसे ज़्यादा बुद्धिमान होएंगे एक बार बुलाए लावो दरबार तो बीरबल ने कहा हुजूर छबा करें वो नहीं आएगे अरे नहीं नहीं बुला के लाना कल उनको मेरा इतना तो कहना तुम्हें मालना ही होगा अब बीरभल ब्रामण थे हिंदू थे वो माराज अपने पिता जी के पास गए साम को कहे लेगे पिता जी असा ने बुलाया है दरबार में चले चलिए तो भीरबल के पिता अबिचाने बहुत जयादा हुँसे आरष दिमार नहीं थे कहले लला तुमही बेटा वहाँ जाओ बासा के सामने । हमका जाएक का कहेंगे हमका कहेंगे हमें तो कुछ ज़यादा बोलो उना याउत हमका बोलेंगे तो बीरबल ने कही आपका बोलना कचुना आप चलो तो आप बुलियो कचुना आप बैठो चले बहाँ तो उनोंने कहा ठीक है जिबिटा चले अचा दर्बार में जाकर के जैसे ही पहुंचे तो बीरबल ने तुपहले के जिए पिता जी तुम बोलना कुछ बस बैठे रहे समय काफी गुजर गया तो बासा अकबर आए अकबर ने कहा और सब खैरियत है तो बीरबल फे पूचा बुईर बल दिये तुवारे पिता जी है बीरबल ने कहा हुझूर कहा जी अब कुछ बोलते नहीं है कहा कि अब क्या बताए थोड़ी देर फिर पूचा क्या बोल नहीं पाते तो बतहूं नहीं बोले अकबर ने बीरबल दे कही बीरबल जा बताओ यदि कोई मूरख से पाला पत जाए तो कहा करनो चाहिए तुम तो हमारे मंत्रियों को एक तरीका बताओ तो बीरबल ने हाँ जोड़ी कही ओजूर जो हमारे पिता जी कर रहे हैं अब देखो इतनी बात पर महाराज सारे सभा को लोग बीरबल के लिए तालिया बजाने लगे बोले कितना बड़ा प्रमाट दे दिया किसी मूरग से पाला पड़ जाए तो क्या करना चाहिए बोले मौन हो जाना चाहिए जो मेरे पिता जी कर रहे है तो इसके मतलब राजाक डारेक्टली नहीं कहा लेकिन कह पूरा दिया